दोस्तों, आप सबको स्वागत है आपके अपनी चैनल fantasyduniya में। इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं Leinster Lightning versus North West Warriors के बीच जो खेला जाएगा आयरलैंड प्रोविंशियल 50 ओवर्स कप का फर्स्ट मैच। गाइस ध्यान से पूरा वीडियो अंत तक देखना। रीजन, एक टीम ऑलरेडी अनाउंस कर चुका है 12 मेंबर का स्क्वाड और एक टीम अनाउंस कर चुका है 30 मेंबर्स का स्क्वाड। तो आपको प्लेइंग 11 साथ ही साथ बैटिंग ऑर्डर भी डिस्कस करते हुए दिखेंगे इस वीडियो में, तो पूरा वीडियो देखना, फिर analysis, फिर करेंगे हम लोग कैप्टन वाइस कैप्टन चॉइसेस। तो पूरा अंत तक देखो बिना स्किप किए हुए। एंड अगर पसंद आए तो एक लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो फटाफट से सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन ऑन कर लो। रीजन इसके बाद के कवरेज क्या होंगे, सेंट लूसिया टी टेन कवरेज मिलेगा, मिलेगा आईपीएल के कवरेज, उसी के साथ check Republic dream11 already add कर चुका है उसके कवरेज मिलेंगे। एंड उसके बाद तंजानिया और जितने भी डोमेस्टिक लाइक डर्बिन ओडीडी जैसे मैचेस होते हैं, तो सभी डोमेस्टिक हो इंटरनेशनल हो, सभी के कवरेज आपको इस चैनल में मिल जाएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। एंड ये जो मैच स्टार्ट होगा ये ना तीन बज के पंद्रह में स्टार्ट होगा, कब? तीन बज के पंद्रह में। बट मैं आपको पंद्रह मिनट पहले मतलब तीन बजे तक फाइनल अपडेट एंड, uh, जो भी होता है ना कुछ प्लेइंग इलेवन तो निकलेगा तो वो भी मिलेगा आपको। ऑलमोस्ट कंफर्म है प्लेइंग इलेवन हम लोग डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। साथ ही साथ मिलने वाला है टॉस अपडेट जो बहुत इंपॉर्टेंट है, क्यों है ना हम लोग आएंगे उसमें, because last season में ना तीन बार चेजिंग टीम विन किया था, तीन बार चार मैच में, तो क्या हुआ था हम लोग वो भी डिस्कस करेंगे। तो फाइनल अपडेट के लिए आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, ठीक है। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक ब्लू कलर का लिंक मिलेगा जो होगा टेलीग्राम चैनल का, तो आपको लिंक में प्रेस करना है तो आप डायरेक्ट हो जाओगे कहाँ पे, टेलीग्राम चैनल पे। तो टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। अगर लिंक काम नहीं किया, 99% चांस है काम करने का, अगर काम तभी भी नहीं किया तो आप at the rate team F D F जो यूज़र नेम है वो सर्च भी कर सकते हो सिंपली टेलीग्राम पे जाके। देखो मैं अगर टेलीग्राम पे at the rate team F D F search करता हूँ तो कुछ चौदह हज़ार के करीब सब्सक्राइबर वाला ये चैनल मिलेगा, चौदह हज़ार चार सौ के करीब सब्सक्राइबर वाला ये चैनल मिलेगा, जहाँ पे आपको आफ्टर टॉस अपडेट्स मिलेंगे। तो ज्वाइन हो जाना टेलीग्राम पे, ठीक है। मैं फटाफट वीडियो स्टार्ट करता हूँ। ये मैच कहाँ खेला जाएगा? डबलिन में। लास्ट सीजन भी डबलिन पे ही हुआ था ये सीरीज। एवरेज स्कोर 200 के करीब आपको दिखेंगे एंड 10 से 12 डिग्री सेल्सियस रहेगा वेदर। अब देखो इतना ठंडा में क्या होता है ना, इतने ठंडा में ना बॉलर्स को शुरू में थोड़ा हल्का इशू होता है कि हाथ पैर खुलता नहीं, बट एक दो ओवर के बाद ना अगर स्विंग मिलना स्टार्ट हो जाए, अगर हवा अगर अच्छा चलने लगे तो स्विंग भी मिलेंगे। अगर स्विंग मिलना स्टार्ट हो जाएगा तो वो बैटिंग करना थोड़ा मुश्किल होगा। यानी यहाँ पे आयरलैंड में क्या होता है ना, थोड़ा गाइस जो स्पिनर्स होते हैं उनको भी हेल्प मिलता है गाइस, ग्रिप मिलते हैं उनको थोड़े ज़्यादा, I don't know कैसे मिलते हैं बट हाँ मिलते हैं। लास्ट सीजन में Simi Singh highest wicket taker आएंगे उस टॉपिक में। पासिंग शावर होगा तो पासिंग शावर होगा तो शायद पाँच से दस ओवर तक खेला रिड्यूस भी हो सकता है। अब रिड्यूस होगा खेला तो क्या कुछ होगा, टी ट्वेंटी फॉर्मेट नहीं उतना रिड्यूस नहीं होगा, बट पाँच से दस ओवर शायद मैक्स घटेगा। फाइनल अपडेट तो आपको मिल जाएगा टेलीग्राम पे, तो टेलीग्राम जरूर से ज्वाइन हो जाना, ठीक है। लिंक डिस्क्रिप्शन में और आप सर्च भी कर सकते हो। एन डब्ल्यू डब्ल्यू के तरफ आता हूँ मैं। लास्ट सीजन से हम लोग क्या कुछ सीखा था हम लोग बाद में डिस्कस करेंगे analysis सेक्शन में।
नेथन मैकग्योर इनसे ओपन करने वाले मोस्ट प्रोबेबली। दो मैच दो इनिंग्स में चौंतीस रन, जीरो चौंतीस लास्ट सीजन में दो इनिंग्स में, डू नॉट बैट एक इनिंग्स में। तो इस इनिंग्स में तो बैटिंग मिलेगा। रीजन क्या है ना, बड़े बड़े प्लेयर्स नहीं खेल रहे, एंडी में सॉरी बेल ब्राइन नहीं खेल रहा है यार, जिनका सिलेक्शन बहुत हाई है, मत लेना, ले के रखे हो तो पहले उसको हटा देना, ठीक है, वीडियो देखते ही। नेथन मैकग्योर खेलेंगे जो दो मैच दो इनिंग्स चौंतीस रन मोस्ट प्रोबेबली खेलना चाहिए। ओपन करेंगे ये मोस्ट प्रोबेबली किसके साथ, विलियम पोर्टरफील्ड के साथ। लास्ट सीजन में दो मैच खेला था पोर्टरफील्ड ने, दो इनिंग्स में इकतीस रन बनाया था पोर्टरफील्ड ने। जो इशू था क्या है, पोर्टरफील्ड बहुत ज़्यादा मैच प्रैक्टिस में है नहीं, कुछ दिन आगे कोचिंग भी करा रहा था इधर उधर। सत्रह चौदह डू नॉट बैट बत्तीस, तो आप समझ रहे हो ना इनका रिसेंट फॉर्म कुछ खास है नहीं। ये मैं लिस्ट ए करियर का बात कर रहा हूँ, लिस्ट ए करियर, ठीक है, जो ये भी मैच होगा लिस्ट ए मैचेस होंगे, ठीक है। विलियम पोर्टरफील्ड हो गया, ओपन करेंगे। स्टीफन डोइनी वन डाउन खेलेगा, लास्ट ईयर के लीडिंग स्कोरर। रिसेंटली 29 81, ये इनिंग्स कहाँ पे था, ये बांग्लादेश इमर्जिंग के अगेंस्ट था, आयरलैंड इमर्जिंग, आयरलैंड का मैच, आयरलैंड इमर्जिंग जो भी बोला, आयरलैंड ए का मैच था बांग्लादेश इमर्जिंग के साथ, उसके अगेंस्ट भी 81 रन का एक इनिंग्स था स्टीफन डोइनी का, बहुत अच्छे परफॉर्मेंस दे के आ रहे, रिसेंट फॉर्म अच्छा है, must pick, obviously must pick. शायद डिफरेंशियल आप वाइस कैप्टन भी यूज़ कर सकते हो चेजिंग में, बैटिंग फर्स्ट थोड़ा रिस्की हो सकता है। एस थॉम्सन दो मैच दो innings thirty nine run last season, कुछ ज़्यादा परफॉर्मेंस नहीं है, बॉलिंग फिलहाल करना बंद ही कर दिया एस थॉम्सन ने। एस गेट के राइट मीडियम, दो मैच दो innings 95 run last season, उसमें से एक मैच में चौहत्तर रन जैसा था, ग्यारह ओवर डाला था, एक विकेट। स्पेशली अगर देखोगे बैटिंग अटैक इनका तो थोड़े मुझे लग रहे कि इनका बैटिंग आना चाहिए, गेट केटे जो मिडल ऑर्डर खेलना चाहिए मोस्ट प्रोबेबली। देखो ये टॉप के फोर तो ऑलमोस्ट फिक्स्ड है, ठीक है। अब गेट केटे शायद थ्री डाउन खेलेगा, थ्री डाउन एक और प्लेयर खेलता है, कौन खेलता है हम लोग आएंगे। लास्ट सीजन में गेटकेटी का परफॉर्मेंस अच्छा था तो लॉजिकली इनको खेलना चाहिए। Graham Hume right arm first bowling करते हैं, दो मैच में बहत्तर रन, दस ओवर डालते हुए एक विकेट। रिसेंटली ये ना बांग्लादेश के अगेंस्ट खेल के आ रहा था, गेटकेटे और ग्रैहम ह्यूम दोनों ने खेला, तो कैसा परफॉर्मेंस था गेटकेटे का था छब्बीस एंड एक विकेट, बारह एक मैच में बॉलिंग नहीं किया, इसमें कुछ इशू हो गया था, एक रन जीरो विकेट, विकेट नहीं मिला था, ट्वेंटी नाइन रन एक विकेट, तो बहुत खराब परफॉर्मेंस है नहीं गेटकेटे का, तो आप अपनी टीम में जरूर रख सकते हो। बट अगर ग्रैहम ह्यूम का देखोगे ना, इनसे थोड़े एक्सपेक्टेशन ज़्यादा रहेंगे हमारे। ट्वेंटी नाइन जीरो विकेट, एक रन जीरो विकेट, लास्ट दोनों मैच विकेटलेस, बट अच्छे खासे बॉलर है। अब बांग्लादेश में हुआ था वो जो डी डी हुआ था ना बांग्लादेश के अगेंस्ट, वो बांग्लादेश में था। अब ये है आयरलैंड में, जहाँ पे पेसर्स को थोड़े ज़्यादा बॉल गाइस हेल्प मिलेगा पिच से। थर्टी सिक्स रन एक wicket, thirty six zero wicket. मेरे हिसाब से ग्रैहम ह्यूम को जरूर लेके रखना, लास्ट सीजन भी अच्छा ही था इनका, बहत्तर रन एक विकेट था, स्पेशली टी ट्वेंटी ज़्यादा अच्छा था। McBrine right arm orthodox bowling करेंगे, राइट आर्म स्पिन बॉलिंग करेंगे, ये ना थ्री डाउन आते हैं बेसिकली, बट आप अगर देखोगे टीम के रिकॉर्ड्स तो गेटकेटे को आना चाहिए थ्री डाउन। अब हो सकता है मैकब्राइन कैप्टनसी करेगा तो थ्री डाउन आ जाए, एंड स्पेशली अगर देखोगे बैटिंग फर्स्ट तो मैकब्राइन का बैटिंग भी आएगा, ऐसा मुझे लग रहा है, ऑलमोस्ट कंफर्म है। रीजन है ना, इनके पास जो टीम है ना वो मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लग नहीं रहा है। मतलब बैटिंग अगर देखोगे दोनों टीम का ही कुछ खास है नहीं, इनके पास एस डोहिनी को छोड़ के मैकगुअर, विलियम पोर्टरफील्ड ज़्यादा फॉर्म में नहीं है, विलियम पोर्टरफील्ड ज़्यादा मैचेस भी नहीं खेल रहे, स्टुअर्ट थॉम्सन गाइस बहुत ही ज़्यादा मतलब हिट एंड मिस टाइप के नेचर के प्लेयर है, ज़्यादा बड़ा इनिंग्स खेलते नहीं है कभी भी, ठीक है। ग्रैहम ह्यूम हो गया, एंडी मैकब्राइन, इनका लास्ट सीजन में दो मैच में ग्यारह रन, केवल ग्यारह रन यार, हाँ ग्यारह रन, नौ ओवर डाला था दो मैच में, मतलब अपना ओवर भी कंप्लीट नहीं करा रहा है, केवल एक विकेट। कुछ चीज़ आपको यहाँ से सीखने को मिलेगा। अगर एंडी मैकब्राइन बैटिंग से फेल होता है तो बॉलिंग से मैक्स टू मैक्स एक से दो विकेट निकाल रहे, बट रिसेंट परफॉर्मेंस अगर देखोगे विद बॉलिंग एक विकेट सोलह run, zero wicket zero run, पाँच विकेट एक विकेट जीरो विकेट। तो रिसेंटली एक पाँच विकेट हॉल भी था इनका, तो गाइस मिस करना थोड़ा रिस्की हो सकता है एंडी मैकब्राइन, स्पेशली आपको बैटिंग से भी परफॉर्मेंस देते हुए दिख रहे हैं। मुझे लॉजिकली देना चाहिए, अगर ये बहुत जल्दी आउट नहीं हुआ तो शायद करेंगे भी अच्छे खासे परफॉर्मेंस। जी कैनेडी, इनका लास्ट सीजन में दो इनिंग्स में अड़तालीस रन था, एक मैच में दो, एक मैच छियालीस, एक मैच में बैटिंग ही नहीं मिला, बहुत नीचे बैटिंग करते हैं, ये एक इशू है इनके साथ। लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग करते हैं रॉस एलन, दो मैच में आठ ओवर डाला था लास्ट सीजन में, एक विकेट था एक मैच में, एक मैच में zero wicket. Craig Young right arm first, last season दो मैच नौ ओवर दो विकेट लास्ट सीजन। मतलब गाइस ये जो सीरीज था ना, इसका जो एडिशन था लास्ट सीजन में सितंबर महीने में था, तो उसका बात कर रहा हूँ, ठीक है। क्रेग यंग लास्ट सीजन में दो मैच में दो विकेट निकाले थे। एंड रिसेंट परफॉर्मेंस ये इंटरनेशनल मैचेस के परफॉर्मेंस है, जहाँ पे इनको एक मैच में तीन wicket, zero wicket, zero wicket, zero wicket था। Boyd Rankin right arm first bowling करते हैं, एक मैच चार ओवर में जीरो विकेट, जीरो अठारह, do not bat, zero forty seven, एक रन, एक विकेट मिला था, अड़तालीस रन। तो बॉयड रैंकिंग का परफॉर्मेंस देखोगे तो रिसेंट मैचेस में मैं अच्छे से दिखा रहा हूँ आपको, केवल एक मैच में चार ओवर डाला, जीरो विकेट लास्ट सीजन, एक मैच में चार ही ओवर डाला। दूसरा पॉइंट क्या है, रिसेंटली जीरो विकेट, यहाँ पे एक मैच में तो बॉलिंग ही नहीं मिला इनको, एक मैच में फिर से जीरो, एक विकेट। तो बॉयड रैंकिंग को अपना रोटेट कर सकते हो आराम से गाइस। फिलहाल सीजन का सिलेक्शन हाई है। मैकलिनटॉक न्यू प्लेयर है, तीन इनिंग्स में छब्बीस रन था, दो नौ एक। कॉर्नर ओल्फेट का एक ही मैच खेला था जहाँ पे इन्होंने छः ओवर डालते हुए दो विकेट निकाले थे। राइट या मीडियम बॉलिंग करते हुए आपको दिखेंगे, ठीक है, डिफरेंशियल ट्राई कर सकते हो, छः ओवर में दो विकेट भी था इनका लास्ट सीजन में। अब आता हूँ मैं LLG के तरफ। उसका आगे गाइस वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ यार लाइक कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके आप टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना आफ्टर टॉस अपडेट्स के लिए। LLG में क्या है गाइस, ये ट्रैक्टर इनसे ओपन करेगा, चार मैच चार इनिंग्स में छिहत्तर रन, जीरो जीरो छिहत्तर एक ही मैच में, फिर जीरो लास्ट सीजन का रिकॉर्ड मैं बता रहा हूँ, ठीक है। रिसेंट मैचेस भी ये लास्ट सीजन में जो खेला था वही खेला था। केविन ओब्राइन चार मैच चार इनिंग्स एक सौ छः रन, एक रन जीरो विकेट, एक रन जीरो विकेट, दो रन एक विकेट। इंटरनेशनल मैच का बात कर रहा हूँ, इस सीरीज का नहीं। रिसेंटली वो इंटरनेशनल मैचेस खेल के आ रहे, यूएई में थे, सत्रह रन एक विकेट। बट एक चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट है ना, लास्ट सीजन में ये बॉलिंग एक ओवर नहीं डाला था जो हुआ था इंटर प्रोविंशियल कप, सेम इसी कप का लास्ट एडिशन। बट अगर आप लोग देखते हो गाइस इनको इस ईयर, मतलब जो इंटरनेशनल मैचेस थे उसमें क्या हुआ, इन्होंने एक रन, बट जो बात है वो जीरो विकेट, मतलब ये बॉलिंग करा रहा है एंड गाइस ये कंटिन्यू करा रहा है। ये बहुत बड़ा इशू होने वाला है कि ये केवल बॉलिंग नहीं करा रहा है, ये कंटिन्यू बॉलिंग करा रहा है, तो हो सकता है यहाँ पे भी बॉलिंग डाले। तो अगर बॉलिंग डालता है तो ज़बरदस्त कैप्टन ऑप्शन, अगर बॉलिंग नहीं डालता है तो आप वाइस कैप्टन बना के थोड़ा सेफ खेल सकते हो। तो हम लोग को कंफर्म नहीं है, फर्स्ट मैच है तो let's see क्या होता है, क्या करते हैं, बट हो सकता है बॉलिंग करते हुए दिखे, एक्सपीरियंस प्लेयर है।
जेमी ग्रासी आ जाता है जो एक उन्नीस इक्कीस इनका तीन इनिंग्स में था लास्ट सीजन में, ज़्यादा कुछ रिकॉर्ड अच्छा मुझे लगा नहीं। लॉर्कन टकर मस्ट पिक है एंड बहुत शानदार फॉर्म में रिसेंटली बांग्लादेश में जो इमर्जिंग मैचेस था ऑलमोस्ट हर मैच में अड़तीस सत्रह चौबीस एट्टी टू सभी प्लेयर्स ने सफ़र कर रहा था, बट इन्होंने बहुत अच्छा बैटिंग किया था। लास्ट सीजन भी इनका चार मैच में तीन इनिंग्स में एक सौ अट्ठारह रन, बहुत ज़बरदस्त पिक है, मस्ट पिक हो जाते हैं आपके लिए। एंड वीकी सेक्शन में इनसे बेहतर चॉइस तो कोई है नहीं। टीम ट्रैक्टर तीन मैच दो इनिंग्स सत्रह रन टी ट्वेंटी में गाइस। ये ओ डी आई और ओ डी डी और लिस्ट ए कुछ नहीं खेला है। Simi Singh right arm orthodox bowling करते हैं, चार मैच तीन innings, right arm off spin sorry, चौंतीस ओवर में दस विकेट था लास्ट सीजन में, एक सौ चार रन, मतलब बैटिंग बॉलिंग दोनों से कमाल। रिसेंट परफॉर्मेंस अगर देखोगे तो गाइस इनका बीस रन तीन विकेट, तेरह रन एक विकेट, फिर तेईस रन एक विकेट एंड चौवन रन पाँच विकेट। तो समझ रहे हो ना क्यों मैं इनको कैप्टन बनाने को आपको बोलूँगा। Recent performance, last year performance दोनों मैच कर रहे हैं, दोनों ज़बरदस्त है। तो सबसे अच्छा मुझे ऑप्शन लग रहा है, स्पेशली बैटिंग फर्स्ट तो मुझे और भी ज़्यादा लग रहा है, बिकॉज बैटिंग फर्स्ट इनको बैटिंग कंफर्म आने वाला है, तो कंफर्म आने वाला है तो शायद बैटिंग से आपको 30 से 40 पॉइंट दे दे और शायद बॉलिंग से एक से दो विकेट तो obvious captain vice captain. J J Gart leg spin bowling कर सकते हैं। लास्ट सीजन में आठ ओवरऑल इनका करियर ज़्यादा खेले नहीं लास्ट सीजन में, आठ मैच पाँच इनिंग्स पचपन रन पे दो विकेट। रिसेंट परफॉर्मेंस चार run zero wicket, do not bat ball कुछ नहीं मिला, फिर जीरो विकेट। बी मैकर थी, इनको Dream11 ने सरप्राइजिंगली बैटिंग सेक्शन में रखा है, जो गाइस बहुत शानदार प्लेयर है। लास्ट सीजन ज़्यादा खेले नहीं, अड़तालीस मैच में सतहत्तर विकेट है overall first class match, first sorry guys list A career. Last season ये ज़्यादा खेला नहीं तो मैं उसके इसीलिए रिकॉर्ड नहीं लिखा। 321 रन। रिसेंट कुछ इंटरनेशनल परफॉर्मेंस भी है यहाँ पे, एक विकेट एक विकेट जीरो विकेट दो विकेट दो विकेट, अच्छे परफॉर्मेंस दे के आ रहे हैं। गाइस मैं बोलूँगा आपको बैरी मैकर्थी रिसेंटली अगर आप देखोगे जितने भी प्लेयर्स है आयरलैंड के जितने भी बॉलर्स है उसमें सबसे ज़्यादा कंसिस्टेंट बॉलर है बैरी मैकर्थी, मस्ट मस्ट पिक हो जाता है आपके लिए। पीटर चेस एक और अच्छी चॉइस, चार मैच में पाँच विकेट दो विकेट एक विकेट दो विकेट एक विकेट, अच्छे परफॉर्मेंस देके आ रहे हैं। रिसेंट परफॉर्मेंस भी अच्छा है, इंटरनेशनल मैचेस का बता रहा हूँ, इंटरनेशनल मैचेस और गाइस इमर्जिंग मैचेस खेलते हैं ये ज़्यादा। George Dockrell left arm orthodox bowling करेंगे, चार मैच में छत्तीस रन बत्तीस ओवर डालते हुए चार विकेट। और रिसेंट परफॉर्मेंस जीरो विकेट दो विकेट दो विकेट जीरो विकेट, थोड़े हिट एंड मिस है बट जब लेते हैं ना गुच्छे में लेते हैं, लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलिंग भी कराते हैं तो अच्छे चॉइस है गाइस, बहुत अच्छे चॉइस है, ट्राई कर सकते हो। और जेम्स न्यूलैंड, ये दोनों न्यू खेलेंगे, इनका पता नहीं है, न्यू खेलेंगे एकदम। और न्यूलैंड ये शायद दोनों को चांस ना मिले बिकॉज तेरह मेंबर का स्क्वाड अगर है तो ये दोनों शायद ना खेले, ठीक है। तो मैं आता हूँ कि आप सेफ प्लेयर्स के साथ जाना। अगर आप टीम बैलेंस देख ले तो इनके पास क्वालिटी तीन बॉलर हो चुके हैं, अच्छे से देखना, ये पार्ट सबसे इंपॉर्टेंट है। इनके पास तीन क्वालिटी बॉलर है, इनके पास चौथा क्वालिटी बॉलर है सिमी सिंह, तो समझ गया चार क्वालिटी बॉलर है इनके पास। मैं टीम स्ट्रेंथ बता रहा हूँ, ध्यान से पूरा देखना। चार क्वालिटी बॉलर हो चुके हैं, क्वालिटी बैट्समैन सिमी सिंह बहुत अच्छा ऑलराउंडर, ओवर अच्छा खेल रहा है performance, Kevin O'Brien, Lorcan Tucker, तो तीन क्वालिटी बैट्समैन है। तो चार क्वालिटी बॉलर, तीन क्वालिटी बैट्समैन। और हाँ, अगर आप इस पे आते हो तो विलियम पोर्टरफील्ड जो रिसेंट परफॉर्मेंस अच्छा नहीं है बट क्वालिटी वाइज अच्छे है। स्टीफन डोहेनी अच्छे चॉइस है, अच्छा प्लेयर लग रहे हैं मुझे। गेट केटी, ह्यूम, दोनों ना गाइस क्या है, दोनों ऑलराउंडर है, क्वालिटी बॉलर और क्वालिटी बैट्समैन नहीं है, दोनों ऑलराउंडर है। बट अब स्टीफन डोहेनी को छोड़ो तो इनका बैटिंग मुझे बहुत वीक लग रहा है। बॉलिंग से देखोगे मैकब्राइन थोड़े हिट एंड मिस है, रिसेंट परफॉर्मेंस एक पाँच विकेट छोड़ के ज़्यादा कुछ परफॉर्मेंस नहीं है। गेट केट एंड ह्यूम अच्छे चॉइस है जो बॉलिंग से कर सकते, तो मुझे इनको थोड़ा वीक लग रहा है यहाँ से क्रेग यंग। तो अगर आप देखते हो ध्यान से तो आप वन साइडेड टीम जरूर बना सकते हो, एक आधा टीम जीएल में जरूर बना सकते हो एलएलजी की तरफ। इसी से मैं analysis स्टार्ट करता हूँ, analysis सेक्शन, उसका आगे वीडियो पॉज करके लाइक जरूर से कर देना, चैनल में नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एंड हाँ, अगर आप लोग टेलीग्राम ज्वाइन अब तक नहीं किया तो ज्वाइन भी कर लेना। लास्ट सीजन में तीन बार चेजिंग टीम विन किया था, तो लॉजिकली मैं अगर देखो तो लॉजिकली नहीं, क्या बोलो आप, हाँ लॉजिकली बोल सकते हो। अब अगर इन्होंने चेज किया एलएलजी तो मैं एलएलजी के साथ ही जाने वाला हूँ, तब बहुत ईजी भी होगा मेरा हिसाब से। LLG depends on three four main bowler and I think यहाँ पे इनका की प्लेयर्स है, ठीक है। ये तीन चार मेन बॉलर है इनके पास एंड तीन चार मेन बैट्समैन है, ठीक है। बट NWW ना टीम गेम खेलना पड़ेगा इनको, गेट कटे फिर जितने भी प्लेयर्स है स्टीफन डोहेनी, ह्यूम, इनको टीम गेम खेलना पड़ेगा, क्रेग यंग, बिकॉज इनका सभी का परफॉर्मेंस देना इंपॉर्टेंट है। बिकॉज थोड़े एक्सपीरियंस वाइज भी आप अगर देखते हो तो एलएलजी थोड़े बेटर लग रहे हैं मुझे। केविन ओब्रायन, सिमी सिंह, बहुत बड़े बड़े प्लेयर्स, बड़े बड़े नाम है यहाँ पे, ठीक है। Captain choices Kevin O'Brien can bowl too, अगर बॉलिंग करने लगे तो जबरदस्त कैप्टन वाइस कैप्टन ऑप्शन है। अगर बॉलिंग नहीं करता है तो आप वाइस कैप्टन सेफ बना सकते हो। Simi Singh obviously red hot form. Barry McCarthy जनता नहीं बनाएगा बट मैं बनाऊंगा, एक स्ट्रॉन्ग टीम से बिलोंग भी कर रहा है, बहुत जबरदस्त चॉइस है बैरी मैकर्थी। स्टीफन डोहेनी थोड़े रिस्की है बिकॉज ओपोनेंट के जो बैट्समैन है ना, बॉलर्स है ना, वो बहुत स्ट्रॉन्ग लग रहा है मुझे, बहुत स्ट्रॉन्ग टीम है, तो स्टीफन डोहेनी थोड़े रिस्की है बट ट्राई कर सकते हो। ह्यूम गेट कटे ये कॉम्बिनेशन ट्राई करना है, स्पेशली अगर बॉलिंग फर्स्ट हो। अच्छे से सुना आपने, अगर बॉलिंग फर्स्ट हो तो ह्यूम गेट कटे ये कॉम्बिनेशन जरूर से आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। आफ्टर टॉस अपडेट आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। फिलहाल मेरी टीम का vice captain Kevin O'Brien, captain है Simi Singh, William Porterfield, Stephen Doheny, Barry McCarthy, Lorcan Tucker है हमारे पास, हमारे पास है शन गेटकट है, हमारे पास है ग्रैम ह्यूम, एंडी मैकब्राइन और क्रेग यंग एंड गाइस यहाँ से पीटर चेस है, ठीक है। आफ्टर टॉस अपडेट्स आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन हो जाना। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना। Thank you guys, bye.